Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, पिछले काफ़ी समय से आप में से बहुत सारे लोग मुझसे एक सवाल लगातार पूछ रहे हैं। सवाल ये है कि motorcycle को एक बार में लगातार कितने kilometer तक चलाया जा सकता है। और आपके इस सवाल में मैं अपना एक सवाल जोड़ लेता हूं कि motorcycle को एक बार में कितने kilometer तक चलाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, इन दोनों ही सवालों का जो जवाब है वो दो बातों के ऊपर में छिपा हुआ है। पहला बात है कि motorcycle का इंजन कितने CC का है, यानी कि इंजन की कैपेसिटी कितनी है, और दूसरा motorcycle को चलाने वाले की कैपेसिटी कितनी है। अब motorcycle के चलाने वाले की कैपेसिटी के बारे में तो मैं कुछ नहीं बता पाऊंगा, लेकिन हाँ, इंजन के CC के हिसाब से हम motorcycle को तीन अलग-अलग कैटेगरी में डाल देते हैं। सबसे पहली कैटेगरी में 100 से लेकर 150 CC के इंजन वाले motorcycle आते हैं। दूसरी कैटेगरी में एक सौ इक्यावन CC से लेकर 200 CC वाले motorcycle और तीसरी कैटेगरी में 200 से ज़्यादा CC के इंजन वाले motorcycle आते हैं। अब फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि इन तीनों कैटेगरी से के हेल्प से हम लोग उन मोटरसाइकिल्स की बात करेंगे जिन्हें डेली या फिर रेगुलर बेसिस पे लंबी दूरी को तय करने के लिए चलाया जाता है। वैसे अगर हम लोग कभी-कभार चलाने की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि आप 100 CC के इंजन को 150 से लेकर 180 kilometer तक भी चला सकते हो। कभी-कभार चलाया जा सकता है, इसके ऊपर में भी हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन वो हम लोग वीडियो के आखिरी में बात करेंगे। आइए सबसे पहले हम लोग अपनी पहले कैटेगरी के मोटरसाइकिल्स के बारे में जान लेते हैं। फ्रेंड्स, पहली कैटेगरी जिसमें हम 100 से लेकर 150 CC के इंजन वाली गाड़ियों की बात करेंगे, इसमें मैंने motorcycle के साथ ही साथ Scooty, Scooter और Mopeds को भी शामिल किया है। अब इस कैटेगरी में पहले नंबर पे वैसी गाड़ियां हैं जिनका एज या तो एक साल से कम हो या फिर वो ऐसी गाड़ियां जो कि 20,000 kilometer से कम चली हो। तो इंजन के CC, cooling, temperature, torque, horse power, brake horse power और इंजन के लुब्रिकेशन सिस्टम को देखते हुए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पहली कैटेगरी की इन गाड़ियों को 40 से 50 kilometer के बीच में एक बार जरूर रेस्ट दे। आप 10 से लेकर 20 मिनट तक जितना भी आपको इमरजेंसी हो, लेकिन आप कम से कम 10 से लेकर 20 मिनट के बीच में एक बार आप इन गाड़ियों को रेस्ट दें। आप उसके बाद दोबारा अपनी जर्नी को शुरू कर सकते हैं। अब दूसरे नंबर पर वैसी गाड़ियां हैं जिनका एज एक साल से लेकर चार साल के बीच में हो या फिर जो गाड़ी बीस हज़ार से लेकर एक लाख kilometer तक चली हो। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे मान के चल रहा हूँ कि अगर आप लगातार लंबी दूरी तक गाड़ी को चला रहे हैं तो आप मेंटेन भी बढ़िया से करते होंगे। तो इस कैटेगरी की गाड़ी को मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप हर 60 से लेकर 80 kilometer के बीच में एक बार 10 से लेकर 20 मिनट तक का रेस्ट जरूर दें। अब तीसरी कैटेगरी में वैसी गाड़ियां हैं जिनका एज या तो चार साल से ज़्यादा हो चुका हो या फिर जिन्हें हम लोग एक लाख kilometer से ज़्यादा चला चुके हो। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस तरह की गाड़ी को 40 से 60 kilometer के बीच में एक बार 10 से 20 मिनट तक का ब्रेक जरूर दें।
फ्रेंड्स, अब हम लोग दूसरी कैटेगरी जिसमें एक सौ इक्यावन CC से लेकर 200 CC के इंजन वाले motorcycle आते हैं उनकी बात करते हैं। अब फ्रेंड्स, आपको भी पता है कि इस कैटेगरी के जो motorcycle होते हैं उनका माइलेज पहली कैटेगरी के motorcycle या फिर दूसरी गाड़ियों के मुकाबले कम होता है। लेकिन फिर भी अगर आप इन motorcycle को डेली बेसिस पे लंबी दूरी तय करने के लिए यूज़ करते हैं तो अगर आपकी गाड़ी का जो एज है वो एक साल से कम हो या बीस हज़ार kilometer से कम चली हुई हो तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आपको हर 50 से लेकर 60 kilometer के बीच में एक बार अपनी गाड़ी को 10 से लेकर 20 मिनट तक का रेस्ट जरूर देना चाहिए। अगर आपकी गाड़ी का एज एक साल से लेकर 4 साल के बीच में है या फिर वो बीस हज़ार kilometer से एक लाख kilometer के बीच में चली हुई है और अच्छे से मेंटेन की हुई है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको एक बार 60 से लेकर 90 kilometer के बीच में जरूर से 10 से लेकर 20 मिनट तक का ब्रेक लेना चाहिए। और अगर आपकी गाड़ी 4 साल से ज़्यादा पुरानी है या फिर एक लाख kilometer से ज़्यादा चली हुई है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको हर 50 से लेकर 70 kilometer के बीच में एक बार ज़रूर से रेस्ट ले लेना चाहिए। आप जैसा भी चाहो 10 से लेकर 20 मिनट के बीच आप रेस्ट ले लो ताकि इंजन भी ठंडा हो जाए। फ्रेंड्स, अब हम लोग तीसरी कैटेगरी जिसमें 200 CC से ज़्यादा के इंजन वाले motorcycle आते हैं उनकी बात करते हैं। अब फ्रेंड्स, इन motorcycle का जो माइलेज होता है, जो एवरेज होता है, वो शुरू के दो कैटेगरी वाली गाड़ियों के मुकाबले बहुत ही कम होता है। लेकिन हाँ, इन गाड़ियों को डिज़ाइन और मैन्युफैक्चर ही किया जाता है कि आप इन गाड़ी को यूज़ करके आसानी से हाई स्पीड पे लंबी दूरी को तय कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये काम रेगुलर बेसिस पे कर रहे हैं या डेली या हर दूसरे तीसरे दिन कर रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इन गाड़ियों को 70 से लेकर 120 kilometer के बीच में एक बार जरूर से 10 से लेकर 20 मिनट तक का रेस्ट दे, क्योंकि इन्हें भी इनका जो इंजन है वो भी गर्म होता है और ये पूरी तरह डिपेंड करता है कि इन गाड़ियों के इंजन में लिक्विड कूलिंग सिस्टम का यूज़ किया गया है या फिर Oil कूलिंग सिस्टम का यूज़ किया गया है। फ्रेंड्स, वैसे मैं आपको बता दूं कि आप motorcycle में यूज़ होने वाले एयर कूलिंग, Oil कूलिंग या लिक्विड कूलिंग सिस्टम के बारे में अच्छी तरह से जानना चाहते हो तो इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उस वीडियो को जरूर से देखें। Motorcycle के कूलिंग सिस्टम के बारे में आपको बहुत ही बेहतर जानकारी उस वीडियो से मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, 200 CC से ज़्यादा के इंजन है तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि आप 70 से 120 kilometer के आसपास में एक बार 10 से लेकर 20 मिनट का ब्रेक ले सकते हो। फ्रेंड्स, अब हम लोग बात करते हैं कि अगर आप ओकेजनली कभी अपने motorcycle को लेकर लंबी जर्नी पे निकले हो तो आप उस motorcycle को लगातार कितने kilometer तक चला सकते हो। अब फ्रेंड्स देखिए, कोई भी कंपनी इस चीज़ को मेंशन नहीं करती है, या चाहे इंजन की कैपेसिटी हो या कूलिंग सिस्टम हो, किसी तरह से मेंशन नहीं करती है कि आप लगातार इसे कितना kilometer तक चला सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इंजन की कैपेसिटी अच्छी खासी होती है, चाहे 100 CC का हो चाहे 250 CC का हो, आप चला सकते हैं। आप लगातार कभी कभार चलाना है तो डेढ़ सौ kilometer, एक सौ अस्सी kilometer तक भी चला सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इंजन को कभी कभार चलाने में बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। लेकिन यहाँ पे चलाने वाले की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है और चलाने वाले का हेल्थ भी मैटर करता है, क्योंकि जब आप लगातार लंबी जर्नी के लिए अपने मोटरसाइकिल को यूज़ करते हो तो ख़ास करके आपके जो शरीर का जो पीठ होता है, जो आपका स्पाइनल कॉर्ड होता है, उसमें प्रॉब्लम आता है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि देखिए, मोटरसाइकिल का हेल्थ तो ज़रूरी है, लेकिन साथ ही साथ आपका भी हेल्थ ज़रूरी है। तो आपको हर एक, या तो आप घंटा मान लो, या तो आप जैसे एक घंटा डेढ़ घंटा मोटरसाइकिल को चलाने के बाद कुछ रेस्ट ले लो, या फिर अराउंड डेढ़ सौ किलोमीटर को गाड़ी को चलाने के बाद आप अपने हिसाब से आपको जितना रेस्ट चाहिए आप उसे ले लो। बाकी आपकी इंजन जो है, गाड़ी है, वो चल सकती है, बहुत दूर तक भी चल सकती है। कभी कभार चलाना तो आप चला सकते हो, इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। फिर भी अगर आप जानना चाहते हो आप अपने मॉडल, अपने इंजन के CC के हिसाब से, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। मैं आपको कमेंट में इस सवाल का जवाब दे दूंगा। आप मुझे बता दो कि आपका गाड़ी कौन से मॉडल का है, किस कंपनी का और अभी कितना किलोमीटर चल चुका है या फिर कितने साल पुराना है। लेकिन हाँ, अगर आप लगातार यूज़ करना चाहते हो अपनी गाड़ी को लंबी जर्नी के लिए, तो मैं आपको ये भी सजेस्ट करूँगा कि आप उसे लगातार बढ़िया तरीके से मेंटेन भी करो और मोटरसाइकिल का कौन सा पार्ट कब और कितने किलोमीटर में चेंज करना चाहिए, इसके ऊपर मैंने डिटेल वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पे आप अपने मोटरसाइकिल के जो बहुत सारे पार्ट्स हैं जिसके बारे में आपको जानकारी नहीं होता है उसके बारे में जान सकते हो, उन गा-, उन पार्ट्स के लाइफ के बारे में जान सकते हो। तो फ्रेंड्स, मोटरसाइकिल को लेकर ये जो आपका सवाल था, I am sure आज की इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपको इसका जवाब मिल गया होगा। और अगली बार जब आप लंबी दूरी को तय करेंगे तो आप अपने मोटरसाइकिल के कंडीशन के हिसाब से और उसके CC के हिसाब से ज़रूर एक बार ब्रेक लोगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दे। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि आपको मेरे चैनल पे मोटरसाइकिल के वर्किंग, मोटरसाइकिल के अलग-अलग पार्ट्स के वर्किंग और मोटरसाइकिल में जो डिफरेंट टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है उसके वर्किंग के ऊपर में बहुत सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे। आप या तो मेरे चैनल को विजिट कर सकते हो या फिर आप चैनल पे जाने के बाद आप प्लेलिस्ट में बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस को देख सकते हो, जिसको देखने के बाद आपका टेक्निकल नॉलेज जरूर इंप्रूव हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.